नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि B नाम के जातक एवं P नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो B नाम के लोगों के लिए एवं P नाम के लोगों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है।
मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि B नाम के जातक एवं P नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। मित्रों, आपको बता दें कि B नाम के जातक एवं P नाम के लोगों के बीच में बहुत चीज़ें ऐसी होती है जो इन दोनों में एक समान होता है, जिसके कारण इन दोनों की अनुकूलता बहुत ज़्यादा बेहतर होती है। मित्रों, इसके अलावा ये दोनों जातक अपने जीवन की यथार्थता को स्वीकारना पसंद करते हैं, जिसके कारण इन दोनों का संबंध अच्छा होता है। मित्रों, इसके अलावा ये दोनों जातक लापरवाही करने, अपव्यय करने या असंगति से हमेशा दूर होना पसंद करते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का रिश्ता निष्ठा, समर्पण एवं ईमानदारी के कारण बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। मित्रों, आपको बता दें कि B नाम के जातक P नाम वाले लोगों का ध्यान बहुत ज़्यादा रखते हैं, जिसके कारण P नाम के लोगों को यह महसूस होता है कि B नाम का जातक उनके भावनाओं का गला घोट रहा है। मित्रों, आपको बता दें कि B नाम के जातक एवं P नाम के लोगों का संबंध जन्मजात व्यवहारिकता का मिलन होता है। इस नाम के जातक अपने दैनिक जीवन में बहुत ज़्यादा व्यवहारिक होते हैं। व्यवहारिक होने के कारण इन दोनों के जीवन में इन्हें परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होता है।
मित्रों, आपको बता दें कि इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा ईमानदार होते हैं। ईमानदार होने के अलावा इस नाम के जातक एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा समर्पित होते हैं। मित्रों, अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो B नाम के जातक एवं P नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध सामान्य तौर पे सही रहेगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें ताकि आपके संपर्क में जो बाकी लोग हों वो इस वीडियो को देखें एवं अपने जीवन साथी के बारे में सारी बातें पता कर सकें। धन्यवाद।